Hi everyone, this is Robin Sharma और मैं आप सभी को welcome करता हूं अनअकैडमी के इस यूट्यूब चैनल पे। सेशन का टाइटल आपने देख लिया होगा और इस क्लास के अंदर हमारा डिस्कशन फोकस्ड रहने वाला है Olympic Games के ऊपर। Olympic Games भारत के संबंध में वो कौन-कौन सी न्यूज़ हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। तो चलिए फिर बिना समय को व्यतीत किए अपने इस यूट्यूब सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप में से कोई अनअकैडमी पर जुड़ चुका है या जुड़ना चाहता है तो अनअकैडमी की SSC non technical railway exam category के अंदर आप मेरा नाम सर्च करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर जीएस से रिलेटेड आपको पूरा का पूरा सेक्शन कवर कराया जाता है, जिसमें आपका हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी जैसे सभी सेक्शंस कराए जाते हैं। ये मेरे कुछ ऑनगोइंग कोर्सेज हैं। अभी करंटली मेरा मेडिवल हिस्ट्री चल रहा है, उसके अलावा इंपॉर्टेंट अवार्ड्स जैसी चीज़ें, प्रैक्टिस क्लासेस, कंप्यूटर अवेयरनेस के अलावा और भी कई सारे सेशंस आप अनअकैडमी पर मेरे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए फिर पहला सवाल आपके सामने आएगा, एक एक करके कमेंट सेक्शन के अंदर आप लोग भी साथ में अपने आंसर कीजिएगा। पहला सवाल ये रहा आपके सामने। ये पूछता है ओलंपिक खेलों में जो उसका लोगो आपको नजर आता है उसके अंदर छल्लों को अगर आप देखते हो, जो आपको कुछ छल्ले नजर आते हैं वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं, यानी कि वो क्या दर्शाते हैं। चार विकल्प आपके सामने हैं। बहुत ही कॉमन सा सवाल है, अलग-अलग एग्जाम्स में आपसे पूछा जा चुका है। तो ओलंपिक के लोगों में दिखने वाले छल्ले रिप्रेजेंट करते हैं कॉन्टिनेंट्स यानी कि महाद्वीपों को। कौन-कौन से महाद्वीप होते हैं उसके बारे में हम आगे भी जानने वाले हैं। फिलहाल आप ये याद रख लीजिएगा कि वो छल्ले, वो रिंग्स आपका रिप्रेजेंट करते हैं कॉन्टिनेंट्स यानी कि महाद्वीपों को। तो इस प्रकार से आपको लोगोस नजर आते हैं, अलग-अलग रिप्रेजेंटेशंस अलग-अलग महाद्वीपों का इसके अंदर करा जाता है। आगे बढ़ते हैं। इस बार आपसे पूछा जा रहा है कि ओलंपिक खेलों में आपको टोटल कितने रिंग्स नजर आते हैं, यानी कि कितने छल्ले नजर आते हैं। अभी मैंने पीछे भी दिखाया, यहाँ पर भी वही सेम चीज है। विकल्प नंबर सी यानी कि पांच टोटल नंबर ऑफ लोगोज के अंदर आपको रिंग्स नजर आते हैं। रिंग्स के कलर पर भी ध्यान दीजिएगा, आपको इधर ब्लू नजर आएगा, इधर येलो, इधर ब्लैक, इधर ग्रीन और इधर आपको नजर आएगा रेड। हर छल्ला एक डिफरेंट कॉन्टिनेंट को आपका एसोसिएट करेगा, हर अलग महाद्वीप से संबंधित होगा। उन सभी के बारे में भी हम जानेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ओलंपिक खेलों के लोगों में जो नीले रंग का छल्ला आपको नजर आता है वो कौन से महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है, यानी कि वो कौन से कॉन्टिनेंट को रिप्रेजेंट करता है। पोल आपके सामने नहीं है, लेकिन कमेंट सेक्शन में आप जरूर अपना आंसर बताइए। तो ब्लू कलर का जो छल्ला यानी कि रिंग आपको नजर आता है वो एसोसिएटेड होता है यूरोप से, याद रखिएगा। तो हमने बात करी थी ब्लू वाले की, ब्लू वाले का आपको याद रखना है यूरोप। येलो की बात करते हैं, येलो आपका एशिया, ब्लैक की बात करते हैं अफ्रीका, ग्रीन की बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया और रेड की बात करते हैं तो आपका कंप्लीट अमेरिकन कॉन्टिनेंट। ये यहां पर रिप्रेजेंटेशन आपको इस ओलंपिक पांच रिंग्स के अंदर बताता है।
अगला सवाल देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रंग ओलंपिक के लोगों में ऑस्ट्रेलिया का प्रतिनिधित्व करता है? पीछे भी हमने देखा, यहां पर अगेन आपके सामने सवाल आ गया है, ओलंपिक महाद्वीप का रिप्रेजेंट करता है आपका ग्रीन रिंग। कुछ इस प्रकार से हमने पीछे भी देखा था, याद रखिएगा ग्रीन छल्ले को लेकर पूछा जा रहा था कौन रिप्रेजेंट कर रहा है उसको, उसको कर रहा है ऑस्ट्रेलिया। मैं एक बार आपका कमेंट सेक्शन भी ओपन कर लेता हूं, मुझे पता तो चले कि आप लोग भी आंसर कर रहे हो। एक मिनट रुक जाइए, उम, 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 एक मिनट दीजिएगा मुझे। ठीक है, तो हम देख पा रहे हैं कि वीडियो तो लाइव है। ओके, चलिए अगला सवाल देखिए आपके सामने पूछा जा रहा है, ओलंपिक के लोगों में काले रंग की हम बात करेंगे, वो कौन से महाद्वीप का प्रतिनिधित्व यानी कि आपको रिलेटेड नजर आएगा। आपके सामने चार विकल्प नजर आ रहे हैं। ब्लैक किसको कर रहा था? ब्लैक आपको करता हुआ नजर आ रहा था आपके अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को, तो अफ्रीका देखिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होता। ये सारे के सारे रिंग्स के रिप्रेजेंटेशन हमने ऑलरेडी जान लिए थे। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि ओलंपिक के लोगों में लाल और पीला ये जो रंग की आपको रिंग्स नजर आ रही थी वो कौन से दो महाद्वीपों यानी कि कॉन्टिनेंट्स का रिप्रेजेंटेशन रखते हैं, से संबंधित होते हैं। तो अमेरिका से संबंधित होता है आपका कौन सा, आपका रेड, और एशिया की बात करें तो वो आपका एसोसिएटेड होता है किससे, येलो से। एशिया, अमेरिका, कलर्स का रिप्रेजेंटेशन आपको यहाँ पर याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि ओलंपिक खेलों को, लोगों को किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व आप नहीं करते हुए देखते हो? वो कौन सा कॉन्टिनेंट है जो कि ओलंपिक के लोगों के अंदर रिंग्स में अपना रिप्रेजेंटेशन नहीं दिखाता है? अफ्रीका दिखा रहा था, बिल्कुल दिखा रहा था, ब्लैक कलर से दिखा रहा था। ऑस्ट्रेलिया दिखा रहा था, बिल्कुल दिखा रहा था, ये आपका ग्रीन कलर से दिखा रहा था। यूरोप दिखा रहा था, बिल्कुल दिखा रहा था, और ये आपका ब्लू कलर से अपना रिप्रेजेंटेशन रख रहा था। और अंटार्कटिका की बात करें तो क्या ये अपना ओलंपिक की रिंग्स के अंदर रिप्रेजेंटेशन रखता है? बिल्कुल नहीं रखता है। यही आपका यहाँ पर नॉट रिप्रेजेंटिंग को लेकर करेक्ट आंसर बताता। अगला सवाल देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं कि प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल किस शताब्दी में हुए थे? फर्स्ट एंशिएंट Olympic Games की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, they took place in which century? तो देखो जब हम प्राचीन ओलंपिक खेलों की बात करते हैं तो वो आपको नजर आते हैं आपकी एट्थ सेंचुरी बीसी के अंदर। अगर आपसे साल भी पूछा जाए तो आप याद रखिएगा 776 बीसी ये आपका वो टाइम था जब Olympic Games को पहली बार प्राचीन इतिहास के अंदर कराया गया था। तो एट्थ सेंचुरी बीसी आपको यहाँ पर याद रखना था। आगे बढ़ते हैं, प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल किस वर्ष आयोजित किए गए थे? एट सेंचुरी बीसी का हमने ऑलरेडी पीछे जिक्र दिया था, फिर हमने वो साल भी जाना था जिसको हमने 776 बीसी के रूप में जाना था। ये भी एक अच्छा सवाल था, याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट ये चीजें हैं, हर सवाल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं कि प्रथम प्राचीन ओलंपिक किस यूनानी देवता के सम्मान में आयोजित किए गए थे? फर्स्ट एंशिएंट Olympics जो कि आपके कराए गए थे वो कौन से ग्रीक गॉड के ऑनर में आयोजित कराए गए थे? तो ये आपको याद रखना है जियस। ठीक है, विकल्प नंबर ए आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। जियस जो कि एक ग्रीक गॉड के रूप में जाने जाते हैं, इनको ऑनर करने के लिए Olympic Games का स्टार्टिंग कराया गया था। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि अनअकैडमी पर 23% का SSC नॉन टेक Subscription के अंदर आपका ऑफ चल रहा है, इसको ज़रूर अवेल कर सकते हैं, जिसको लेकर आपको कोड यूज़ करना है R O B one zero, Rob ten का ये कोड यूज़ करके इस 23% के डिस्काउंट को आप SSC non tech Subscription में यूज़ कर सकते हैं, जहां पर आप मेरे सारे ही कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। ना सिर्फ मेरे, बाकी के सब्जेक्ट्स को भी आप वहां पर एक्सेस कर सकते हैं। अलग-अलग एग्जाम्स के टारगेटेड बैचेस भी वहां पर आपको मिलते हैं, चाहे सी एच एस एल हो, एम टी एस हो, सी जी एल हो, हर एग्जाम का वहां पर मिलेगा। टेस्ट सीरीज अनअकैडमी पर मिलेगी, नोट्स मोबाइल के अंदर भी फिजिकल फॉर्म में भी प्रोवाइड कराए जाएंगे अगर आप वहां पर Subscription प्लस या फिर आइकनिक लेते हो उसके हिसाब से। आस्क डाउट का फीचर भी है, इसको यूज करके आप अपने डाउट्स को पूरा कर सकते हैं। बस डिस्काउंट कोड आपको याद रखना है आर ओ बी वन ज़ीरो। तो चलिए अपने सेशन को कंटिन्यू करते हैं। 10 सवाल का डिस्कशन अभी तक हमने पूरा कर लिया है। अगला सवाल आपसे पूछता है, प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल आपके आयोजित कहां पर कराए गए थे? प्राचीन टाइम की बात कर रहा हूं, जो अभी मैंने आपको 776 बीसी के अंदर आयोजित कराते हुए दिखाया था। ये आपके ग्रीक्स के अंदर एक जगह आती है जिसको कहा गया ओलंपिया, यहां पर आयोजित कराए गए थे और यही सवाल आपको यहाँ पर याद रखना था। तो याद रखिएगा, आपको नजर आता है ओलंपिया किसके अंदर? ग्रीस के अंदर। ये एक इंपॉर्टेंट चीज आपको यहाँ पर याद रखनी थी। अब से 2800 साल पहले ये पहली बार एंशिएंट इतिहास के अंदर कराए गए थे। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, चौथी शताब्दी ईस्वी में किस सम्राट ने प्राचीन ओलंपिक खेलों पर प्रतिबंध लगा दिया था? आपसे सवाल का आई थिंक क्लैरिटी बिल्कुल इजी होगा। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि किसने इनके ऊपर आपका लगा दिया था बैन, तो ये है आपका Theodorus one. Theodorus one Greek लोगों के इन भगवान से आपका खुश नहीं था, पसंद नहीं करता था, तो इसने यहाँ पर इसके ऊपर बैन लगा दिया। नाम याद रखिएगा, थियोडोरस वन इसका नाम है। चौथी शताब्दी के अंदर 393 के अंदर इसने इन प्राचीन टाइम के अंदर होने वाले अपने इन गेम्स को क्या करा दिया था, बैन करा दिया था। क्रिश्चियनिटी को ये फॉलो करना चाहता था, प्रमोट करना चाहता था, जिसकी वजह से इन्हें लगा कि दूसरे देवताओं का अगर हम यहाँ पर खेलों के संबंध में हम बैन लगाएंगे तो कुछ फायदा हो जाएगा।
एनीवेज, अगला सवाल आपके सामने पूछा जा रहा है, पहले आधुनिक ओलंपिक खेलों की बात पर आ जाता है। फर्स्ट मॉडर्न Olympic Games, इनका आयोजन कौन से साल के अंदर कराया गया? तो ये आपको याद रखना है 1896 के अंदर। ये सारे सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, किसी और जगह पर आपको जाने की जरूरत नहीं है। एकमात्र अकेली क्लास, इसके अंदर पूरा का पूरा कंटेंट आपका पूरा। तो पहले आधुनिक यानी कि मॉडर्न Olympic Games आपके 1896 के अंदर आयोजित कराए गए थे। आगे बढ़ते हैं, पहले आधुनिक ओलंपिक खेल 1896 के अंदर हमने आयोजित करा दिए, ठीक है, लेकिन आपको वो प्लेस बताना है जहां पर इनको आयोजित कराया गया था। तो ये आपके आयोजित कराए गए ग्रीस के अंदर एथेंस में, याद रखिएगा। तो अगर लोकेशन की बात करें एथेंस के अंदर, यानी कि ग्रीस कंट्री के अंदर आपको एथेंस नजर आएगा, वहां पर डेट के बारे में हमने जान लिया था 1896 था, याद रखेंगे। तो ये आपको एथेंस नजर आता है आपके ग्रीक कंट्री के अंदर। आगे बढ़ते हैं, आधुनिक ओलंपिक का जनक यानी कि who is known as the father of the modern Olympics, ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। सवाल का उत्तर आप पोल के अंदर कर सकते हैं। मॉडर्न Olympics के फादर के बारे में पूछा जा रहा है, करेक्ट आंसर रहेगा आपका पियरे दी कौटबर्टिन। इनके नाम पर आप याद रखिएगा, इन्हें जनक कहा जाता है मॉडर्न Olympics का, याद रखना है पियरे डी कौटबर्टिन। कुछ इस प्रकार से आपको देखते हैं, अपनी पूरी की पूरी इंटरनेशनल कमेटी यहाँ पर डिमॉन्स्ट्रेशन करती है इनकी स्पोर्ट्समैनशिप को लेकर, जिन्होंने इसके आयोजन के ऊपर जोर दिया था। आगे बढ़ते हैं, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी इसको फॉर्म कब करा गया? अभी मैंने पीछे भी आपसे बात करी थी, 1896 के अंदर पहली बार आपके आधुनिक ओलंपिक खेल कराए गए थे। कमेटी का फॉर्मेशन करना हो तो उससे पहले ही आसपास में किया गया होगा। तो 1894 आपको यहाँ पर याद रखना है, जिसके अंदर आपकी इस अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन किए जाने की बात करी जाती है। याद रखना है 1894। संबंधित जानकारी आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके भी देख लीजिएगा बाद में अगर आप इसको देख रहे हो। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर्स की बात हो रही है। चार विकल्प आपके सामने, हेडक्वार्टर्स पर बेस्ड आपने खूब सारे अपने एसएससी के अलग-अलग एग्जाम्स के अंदर सवाल आते हुए देखा होगा। याद रखिएगा स्विट्जरलैंड के अंदर एक जगह है जिसका नाम है आपका लुजाने। लुजाने के अंदर आपका इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के हेडक्वार्टर्स हैं। याद रखना है, कुछ इस प्रकार से आपको इनका नज़ारा नजर आता है। अच्छा सवाल था ये भी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं कि दिए गए विकल्प में से वो कौन सी चीज है जो कि इस ब्लैंक में आपकी आएगी, और ये आपसे पूछ रही है कि इस ब्लैंक में आने वाली चीज ओलंपिक मोटो बताता है, ओलंपिक का मोटो बताता है, जिसका अर्थ होता है फास्टर, हायर एंड स्ट्रॉन्गर। तो कुल मिलाकर हमें ओलंपिक का मोटो बताना है और उसका अर्थ हमें यहां पर पता चल गया है, फास्टर, हायर एंड आपका स्ट्रॉन्गर। करेक्ट उत्तर हो जाएगा आपका सिचियस, एल्चियस एंड फॉचियस। तो ये एक मोटो के फॉर्म में आपको याद रखना है जो कि ओलंपिक का आपको मोटो नजर आता है। अर्थ भी हमने जान लिया और इसका हमने लिटरल मीनिंग भी जान लिया। तो याद रखिएगा सिचियस, एल्चियस, फॉचियस, जिसका अर्थ फास्टर, हायर एंड स्ट्रॉन्गर आपको नजर आता है। आगे बढ़ते हैं, 1920 के ओलंपिक खेलों के दौरान सर्वप्रथम ओलंपिक ध्वज कहाँ फहराया गया था? Where was the Olympic flag first hoisted during 1920 Olympic Games? सवाल एकदम इंपॉर्टेंट है। हम यहाँ पर ओलंपिक ध्वज के फहराने की बात कर रहे हैं कि किस जगह पर कराया गया। डेट भी हमने यानी कि साल भी हमने याद रख लिया है। 1920 के गेम थे, ये आपके आयोजित कराए गए थे बेल्जियम एंटवर्प के अंदर। तो ये ध्वज को फहराने की बात हुई है, कुछ इस प्रकार का ये आपको ध्वज का फहराने का एक समारोह नजर आता है। हमने ये भी जान लिया कहाँ पर 1920 के आपके एंट्री बेल्जियम के अंदर होने वाले आपके Olympic Games में। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि ओलंपिक खेलों में महिला खिलाड़ियों ने किस वर्ष भाग लिया था? In which year did the female athlete participated in the Olympic Games? पहली बार फीमेल्स का पार्टिसिपेशन यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है और ये इनका पार्टिसिपेशन आप देखते हो 1900 के अंदर। तो डी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। टोटल 22 महिलाएं थीं जो कि इस ओलंपिक के अंदर पार्टिसिपेशन रखती हुई आपको नजर आई थी। और ये 1900 के अंदर जो आपके Olympic Games हुए थे ये हुए कहाँ पर थे, अगर ये आपको याद रखना हो तो इनका आयोजन कराया गया था आपके पेरिस के अंदर। कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पर नजर आएगा। 22 वुमेन के अंदर यानी कि 22 महिलाओं ने टोटल 5 खेलों के अंदर इसमें पार्टिसिपेट किया था। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है द ओलंपिक इन 1900 इनका आयोजन कहाँ पर कराया गया? अभी पीछे भी मैंने बताया था, इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए थी क्योंकि पहली बार महिलाओं ने इसके अंदर पार्टिसिपेशन किया था। फ्रांस के पेरिस में इसका आयोजन कराया गया था। 1900 हम बात कर रहे हैं ओलंपिक की। आगे आइए। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि विश्व युद्धों के कारण कौन-कौन से वो ओलंपिक खेल हैं जिनके आयोजन आपका नहीं हो पाया। तो ऐसे 3 साल हैं, इनके ना हुए पाने के कारण क्या है आपके विश्व युद्ध। तो कौन-कौन से आपके ये वो Olympic Games हैं जिनका आयोजन नहीं कराया जा सका? 1916, 1940 और 1944। तो ये 3 ऐसे खेलों के साल आपको याद रखने हैं जिनका आयोजन नहीं कराया जा सका विश्व युद्धों के कारण। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली और पहली महिला ओलंपिक चैंपियन बनने वाली पहली महिला कौन थी? पहली चीज तो ये कि वो पहली महिला है जो कि कंपीट कर रही हैं Olympic Games के अंदर, और ये पहली महिला बनी जो कि ओलंपिक चैंपियन भी बनी। महिला है, नाम इंपॉर्टेंट हो जाएगा, नाम है इनका आपका हेलेन दी पोर्टेल्स। हेलन दी पोर्टेल इसका नाम है, याद रखिएगा। First women who participated and the first women who became a Olympic champion. तो ये आपको नजर आएंगी आपकी हेलन दी पॉचिस, इनको हेलन के नाम से भी जाना जाता है। 1900 के अंदर हुए पेरिस गेम्स के अंदर इनके द्वारा यहाँ पर मेडल जीता गया, स्वर्ण पदक जीतने वाली ये पहली महिला थी। <coughs> अगला सवाल देखिए, एम्स्टर्डम Olympics खेलों में प्रसिद्ध ओलंपिक लॉ को किसमें पेश किया गया था? जो ओलंपिक फ्लेम की हम बात करते हैं ना, इसको इंट्रोड्यूस करा गया एम्स्टर्डम Olympic Games के अंदर। साल कौन सा था ये आपको बताना है। और ये जो आप यहाँ पर फायर देखते हैं, जिसको हम आप फेमस ओलंपिक फ्लेम के नाम से भी जानते हैं, इसे कराया गया एम्स्टर्डम Olympic Games 1928 के अंदर। तो विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी करेक्ट हो जाना था। कुछ इस प्रकार का ये फ्लेम यहाँ पर लाइट अप करा जाता है पहली बार 1928 के समर Olympic Games एम्स्टर्डम के अंदर इसको कराया गया था। एक मिनट रुकिएगा, आप लोग अपने कमेंट करते रहिएगा, मैं एक बार पानी पी लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि ओलंपिक खेल दो बार एथेंस, पेरिस और कहां पर आयोजित करे गए? The Olympic Games were held twice. एक जगह आपको एथेंस नजर आएगी, पेरिस में दो बार कराए गए, और इन पांच विकल्पों में से वो कौन सी जगह है जहां पर भी ये दो बार आपके आयोजित कराए गए, तो वो आपको याद रखना है लॉस एंजलिस। ठीक है, तो इन तीनों जगहों पर दो दो बार Olympic Games का आयोजन कराया जा चुका है। ठीक है, याद रखना है। अगला सवाल ये आपसे पूछ रहे हैं कि एथेंस में ओलंपिक खेलों का आयोजन कब कराया गया? अभी ऑलरेडी हमने पीछे ये तो जान लिया था कि एथेंस, पेरिस और लॉस एंजलिस के अंदर आपके ये खेल दो दो बार आयोजित कराए गए, लेकिन एथेंस की बात करें तो यहाँ पर कब कब कराया गया? तो सबसे पहली बार 1896 और दूसरी बार 2004 के अंदर Olympic Games आपके आयोजित कराए गए थे एथेंस के अंदर, याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं, किस देश ने सबसे अधिक बार ग्रीष्मकालीन Olympic Games की मेजबानी करी? Which country hosted the summer Olympics maximum number of times? कौन सा वो देश है जिसने सबसे ज्यादा इसकी मेजबानी करी है? तो इसमें आपका आएगा अमेरिका। यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा सबसे ज्यादा समर Olympic Games की मेजबानी कराई जा चुकी है। कब कब? 1904 के अंदर, 1932 के अंदर, 1984 के अंदर और उसके बाद आपका 1996 के अंदर। कौन सा देश है? अमेरिका।
अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि किस शहर ने तीन बार ग्रीष्मकालीन Olympics की मेजबानी करी? हम तीन बार की यहाँ पर बात कर रहे हैं और ये रहेगा आपका लंदन। लंदन तीन बार समर Olympics को आयोजित कराया जा चुका है, जिसमें कि आपको हाल ही में 2022 के अंदर यहाँ पर पेरिस, लॉस एंजलिस के अंदर नजर आया है, एथेंस एंड टोक्यो हीच आपका दो बार होस्ट कर सकते हैं। पेरिस यहाँ पर तीसरी बार इसको होस्ट करेगा कब? 2024 के अंदर, जिसके बाद आपका लॉस एंजलिस जो कि इसको होस्ट करेगा 2028 के अंदर, याद रखना है, ठीक है। तो लंदन बनने वाला है और लंदन कब करने वाला है ये भी हमने जान लिया, और पेरिस के अंदर कब हुआ हमने ये भी जान लिया है 2024 के अंदर ये आपका तीसरी बार कराएगा पेरिस। उसके बाद लॉस एंजलिस की भी हमने बात कर ली कि वो आपका 2028 के अंदर कराने वाला है। अगला क्वेश्चन, भारत ने पहली बार ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भाग लेने के लिए अपनी टीम कब भेजी थी? When did India send a team to participate in the summer Olympics for the first time? पहली बार भारत का पार्टिसिपेशन आपका कराया गया 1920 के अंदर। सी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाता, ठीक है। तो भारत ने पहली बार 1900 में ओलंपिक खेलों में भाग लिया, जिसमें से एक अकेला एथलीट आपका नॉर्मन पिचर्ड ने एथलेटिक्स में दो पदक, दोनों रजत जीते और ओलंपिक पदक जीतने वाला वो पहला एशियाई भी बना। राष्ट्र की बात करें, राष्ट्र ने पहली बार, देश ने पहली बार 1920 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों में अपनी टीम भेजी थी। तब से प्रत्येक ग्रीष्मकालीन खेलों में भारत ने भाग लिया है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय ओलंपिक संघ, इसका गठन किस वर्ष हुआ? The Indian Olympic Association was formed in which year? चार विकल्प आपके सामने हैं। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का जो गठन किया गया वो कराया गया 1927 के अंदर। बी विकल्प आपका इसका करेक्ट उत्तर बनता। तो इंडिया Olympics की संस्थापना गठन कब हुई? इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की 1927 के अंदर। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय ओलंपिक संघ के संस्थापक अध्यक्ष कौन थे? Who was the founding president of the Indian Olympic Association? Answer याद रखिएगा यहाँ पर सर दोराबजी टाटा। ये यहाँ पर क्या थे? ये यहाँ पर आपको नजर आएंगे फाउंडिंग प्रेसिडेंट इस इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के। तो ये हैं हमारे, क्या नाम है इनका? दोराबजी टाटा जी। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि भारत ने शीतकालीन ओलंपिक खेलों में पहली बार कब भाग लिया? अभी मैं आपसे बात करने जा रहा हूं कि when did India compete in winter Olympic Games for the first time. हम यहाँ पर Winter Olympic Games की बात कर रहे हैं। यहाँ पर पहली बार पार्टिसिपेशन भारत ने किया 1964 के अंदर। ये डी विकल्प आपका यहाँ पर करेक्ट होता। तो भारत ने 29 जनवरी से 9 फरवरी 1964 तक इजनब्रुक ऑस्ट्रिया में 1964 के शीतकालीन ओलंपिक में भाग लेने के लिए अपने प्रतिमंडल को भेजा था। आगे बढ़ता है। अगला सवाल आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस खेल में भारत ने 1928 से 1956 तक लगातार छह स्वर्ण पदक जीते। वो कौन सा गेम है भारत के द्वारा जिसके अंदर छह स्वर्ण पदक जीते गए लगातार 1928 से 1956 तक? एकमात्र एक खेल आपको नजर आता है जिसको हम कहेंगे हॉकी। 1928 से 1956 तक भारत ने लगातार छह Gold मेडल इसके अंदर जीते थे, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि ओलंपिक में व्यक्तिगत पदक जीतने वाला पहला भारतीय एथलीट कौन था? Who was the first athlete from India जिन्होंने जीता आपका व्यक्तिगत मेडल Olympics के अंदर? मैंने अपने जीएस जी के ऑफिशियल के इंस्टाग्राम, टेलीग्राम के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर भी इसकी पोस्ट डाली थी। नाम याद रखिएगा, इनका नाम है आपका के डी जाधव जी। तो पहला इंडिविजुअल यानी कि व्यक्तिगत जो मेडल जीता गया Olympics के अंदर वो के डी जाधव जी के द्वारा जीता गया। किसके अंदर जीता था वो भी आपको याद रखना है, इन्होंने वो जीता था कुश्ती के अंदर, कांस्य पदक, याद रखना है। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि के डी जाधव ने हेलसिंकी में उन्नीस सौ बावन में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में कौन सा पदक जीता? अभी मैंने पीछे भी बताया, यहाँ पर भी हम दोबारा बात कर लेते हैं। ब्रोंज मेडल जीता था हमारे के डी जाधव जी ने उन्नीस सौ बावन के सरम समर Olympic Games जो कि हेलसिंकी के अंदर कराए गए थे। तो यहाँ पर आपका बी विकल्प करेक्ट आंसर हो जाता। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है के डी जाधव ने निम्नलिखित में से किस खेल में भारत के लिए पहला व्यक्तिगत पदक जीता था? अभी पीछे भी हमने देखा, यहाँ पर भी आपके सामने दोबारा ये आंसर आ गया है, रेसलिंग यानी कि कुश्ती के अंदर। ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे आइए, अगला सवाल आपसे पूछ रहा है कि उन्नीस सौ बावन का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक किस स्थान पर हुआ? हम 1952 की इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि हमसे अभी पीछे एक सवाल पूछा गया था और वो सवाल इसलिए और इंपॉर्टेंट हो गया था क्योंकि हमारे देश के अंदर पहली बार एक इंडिविजुअल मेडल जीता गया था के डी जाधव जी के द्वारा। तो ये जीत कराया गया था आपका फिनलैंड हेलसिंकी के अंदर। ठीक है, तो ये भी सवाल आपका इंपॉर्टेंट था, याद रखिएगा। आगे आइए, भारतीय हॉकी टीम ने 1960 के रोम ओलंपिक में कौन सा पदक जीता? हम 1960 के रोम Olympics की तरफ यहाँ पर आपसे बात कर रहे हैं कि भारतीय हॉकी टीम ने कौन सा पदक जीता था? तो भारत ने यहाँ पर जीता था Silver मेडल। ठीक है, तो हमने यहाँ पर रजत मेडल जीतकर 1960 के अंदर हासिल किया था। ठीक है भाई, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय हॉकी टीम 1960 के रोम Olympic Games के फाइनल में किससे हार गई थी? अभी हमने Silver मेडल जीता था तो ऑब्वियसली हम फाइनल किसी से हार गए होंगे ना, और हम किससे हारे थे? हम हारे थे पाकिस्तान से।
ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट सवाल है। 1960 के रोम Olympics के अंदर भारतीय हॉकी टीम पाकिस्तान से हार के Silver मेडल प्राप्त करी थी। तो यहाँ पर आपको नजर आएगा इन सिक्स नाइनटीन सिक्सटी रोम Olympics में भारतीय हॉकी टीम पाकिस्तान से हार इतिहास में पहली बार हारी थी, जो कि हमें स्वर्ण पदक से थोड़ा सा वंचित कर दिया था। आगे बढ़ते हैं, भारत ने ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में हॉकी में कितने स्वर्ण पदक जीत रखे हैं? हम समर Olympics की बात कर रहे हैं, भारतीय हॉकी टीम के द्वारा कितने Gold मेडल जीते जा चुके हैं इसका जिक्र कर रहे हैं। तो आज तक टोटल हमने 8 Gold मेडल जीत रखे हैं। ठीक है, समर Olympics किसके अंदर? हॉकी के अंदर। तो 1928 से लेकर 1956 तक की बात करें तो हम 6 तो यहीं जीत गए थे। उसके बाद हमने 1964 के अंदर एक जीता था, फिर मॉस्को के अंदर 1980 के अंदर एक मेडल जीता था जो कि Gold मेडल था हॉकी के अंदर, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, भारत ने आखिरी बार किस ओलंपिक खेलों में स्वर्ण पदक जीता था? In which Olympic Games did India win last gold medal? आखिरी Gold मेडल हमने अभी हाल ही में, इसमें से कोई भी आपका करेक्ट आंसर नहीं है क्योंकि आपको पता है कि हाल ही में कौन, हमारे Neeraj Chopra जी ने, ठीक है, Neeraj Chopra जी ने Gold मेडल जीता है। और वो कौन सा था? वो था आपका Tokyo Olympics. Tokyo Olympics 2020 के अंदर Neeraj Chopra जी ने आपका जैवलिन थ्रो के अंदर Gold मेडल जीता। ये हाल ही में लास्ट गोल्डन मेडल जीता था। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। In all India have 10 gold medals in Olympics अगस्त 2022 तक, 10 टोटल Gold मेडल अभी तक हमने जीते हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, लिएंडर पेस। लिएंडर पेस ने किस वर्ष ओलंपिक में टेनिस के अंदर कांस्य पदक जीता था? टेनिस के अंदर Olympics के अंदर आपका ब्रोंज मेडल जीतने का मौका मिला था हमारे टेनिस खिलाड़ी, नाम है उनका लिएंडर पेस, और ये इनको मौका मिला था 1996 के अंदर। तो ये भी एक चीज यहाँ पर आपको याद रखनी है। ये है हमारे लिएंडर पेस जो कि एटलांटा के अंदर हुए इस 1996 के ओलंपिक के अंदर पहले वो खिलाड़ी बने भारत के जिन्होंने टेनिस के क्षेत्र में Olympic Medal जीता। कौन सा जीता हमने वो भी जान लिया। अगला सवाल है, आपसे पूछा जा रहा है कि ये 1996 के जो Olympics थे ये कहाँ पर हुए थे? अभी पीछे मैंने देखा, मैंने जब आपको वहां पर बताया कि हमारे लिएंडर पेस ने इसके अंदर पहली बार मेडल जीता था, ये आपके आयोजित कराए गए थे अटलांटा के अंदर। तो 1996 समर Olympics की हम जब बात करते हैं तो संयुक्त राज्य अमेरिका, अटलांटा और जॉर्जिया के अंदर इनका आयोजन कराया गया था।
अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सिडनी ओलंपिक 2000 में भारोत्तोलन में कांस्य पदक जीता था? Who among the following won bronze medal, किसके अंदर? वेट लिफ्टिंग के अंदर। कब? 2000 के अंदर। और कहां पर थे ये आपके? आपके सिडनी के अंदर कराए गए Olympics थे। ये हमारे देश की शान कर्ण मल्लेश्वरी के द्वारा जीता गया था। किसके अंदर जीता गया था? वेट लिफ्टिंग के अंदर जीता गया था। तो याद रखिएगा 2000 के अंदर समर Olympics ऑस्ट्रेलिया के अंदर सिडनी के अंदर ये आयोजित कराए गए थे, जिसके अंदर हमारी कर्ण मल्लेश्वरी जी ने, और ये पहली महिला बनी थी, ये पहली महिला बनी थी जिन्होंने ओलंपिक के अंदर मेडल भी जीता था, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाने वाली फर्स्ट वुमेन दिए गए चार विकल्प में से कौन है? और यही बन जाएंगी आपकी 2000 के अंदर मेडल जीतने वाली पहली महिला बनने वाली Olympics के अंदर हमारी कर्णम मल्लेश्वरी जी, याद रखिएगा। तो इनको राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था और ऐसा रिसीव करने वाली ये हमारे देश की पहली महिला भी बनी थी। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि 2004 के एथेंस Olympics में डबल ट्रैप निशानेबाजी में रजत पदक दिए गए विकल्प में से किसने जीता था? Olympics हो रहा है 2004 के अंदर एथेंस के अंदर, इसके अंदर Silver मेडल को जीतने के लिए अगर हम यहाँ पर आपसे पूछें तो किसने जीता? तो ये जीता था हमारे राजवर्धन सिंह राठौर ने। याद रखना है, ये भी आपका एक अच्छा सवाल था। तो ये है हमारे राजवर्धन सिंह राठौर। आज के टाइम पर भी ये सरकार के अंदर अच्छे पदों पर आपको नजर आते हैं। कहाँ पर कराया गया था ये आयोजित आपका 2000 का इवेंट? ये कराया गया था आपका एथेंस में। आगे बढ़ते हैं, भारत के लिए पहला व्यक्तिगत स्वर्ण दिए गए विकल्प में से किसने जीता? यानी कि फर्स्ट इंडिविजुअल Gold मेडल हम बात कर रहे हैं भारत के लिए, तो ये हमारे लिए जीता गया अभिनव बिंद्रा जी के द्वारा। ठीक है, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर करेक्ट होता। First ever individual gold medal for India was won by Abhinav Bindra, याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, अभिनव बिंद्रा ने जो Gold मेडल जीता था वो कौन से साल जीता था? ये आपका याद रखना है 2008 के Olympics के अंदर। कहां पर कराए गए थे 2008 के Olympics के गेम्स? ये कराए गए थे आपके Beijing के अंदर। Beijing के अंदर इनका आयोजन कराया गया था और अभिनव बिंद्रा ने यहाँ पर Gold मेडल जीतकर पहले इंडिविजुअल जिसने भारत की तरफ से Gold मेडल जीता इस खिताब को हासिल किया। किसके अंदर जीता था इन्होंने ये इंडिविजुअल आपका शूटिंग के अंदर या फिर निशानेबाजी के अंदर जीता था। अगला सवाल आपसे पूछ रहे हैं कि अभिनव बिंद्रा ने निम्नलिखित में से किस खेल में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता? अभी मैंने आपको पीछे भी बताया, यहाँ पर भी दोबारा आपके सामने सवाल आ गया। तो अभिनव बिंद्रा जी के द्वारा 2008 के Beijing Olympics के अंदर पहला इंडिविजुअल भारत की तरफ से जीते जाने वाले को मिला, जो कि इन्होंने शूटिंग के अंदर हासिल किया था। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल और इस क्लास का आपके सामने आखिरी सवाल। इसके बाद और भी मैं कोशिश करूंगा आपके सामने क्लासेस लेकर आऊं। 2008 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक किस स्थान पर आयोजित किए गए? अभी मैंने पीछे भी बात करी थी, Beijing के अंदर ये आपके आयोजित कराए जा रहे थे, जिसके अंदर अभिनव बिंद्रा जी ने पहली बार Gold मेडल जीता था। तो 50 क्वेश्चंस का डिस्कशन अभी तक मैंने आपके साथ डिस्कस करा है। ऐसे ही और भी 50 सवाल मैं आपके सामने लेकर आऊँगा, उसको लेकर आप अनअकैडमी के ऊपर भी मुझसे जाकर जुड़ सकते हैं और अनअकैडमी के इस यूट्यूब पर भी मुझसे जुड़कर अपने उन सवालों को पूरा कर सकते हैं। मैं बस आपको बाकी की चीज़ें यहाँ पर क्लैरिटी के साथ बताना चाहता हूँ कि अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट जीएस से रिलेटेड कंप्लीट तैयारी या फिर क्वांट या फिर इंग्लिश या फिर आपका रीजनिंग करना चाहता है तो अनअकैडमी की SSC non tech railway category के अंदर जाकर आप मुझसे जुड़ के वहाँ पर अपनी चीज़ें पूरी कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि अनअकैडमी पर 23% का देखिए डिस्काउंट ऑफर चल रहा है। इस डिस्काउंट ऑफर को आप ज़रूर अवेल कीजिएगा। 23% का ये डिस्काउंट ऑफर है जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। 23% का ऑफर है, लास्ट डेट इसकी 6 तारीख रहेगी। नॉन टेक Subscription आपको लेना पड़ेगा। डिस्काउंट मैंने 23% का बता दिया है। कोड याद रखिएगा ROB10, इस कोड को यूज़ करके आप अनअकैडमी की प्लस Subscription ले पाएंगे। बैचेज आपको हर एग्जाम को टारगेट करते हुए मिलेंगे, CGL, CHSL, MTS, test series हो, नोट्स हो, pdf हो, सब चीज़ें, आपका डाउट हो, सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी। अगर आपको मुझसे पर्सनली जुड़कर अपनी कुछ बातचीत करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं, ROBINSIRG, ये मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम है। यहाँ पर भी आप मुझे मैसेज करके अपनी बातें पूछ सकते हैं। टेलीग्राम मेरा ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का नाम है EDU24। इस पर जाकर आपको सारी चीज़ें मैं प्रैक्टिस क्लासेस के लिंक देता रहता हूँ। लास्ट में बस हम आपसे ये कहेंगे कि फॉर डिस्काउंट, और वो भी कितना डिस्काउंट, 23% का डिस्काउंट अगर आपको अवेल करना है अनअकैडमी के SSC कैटेगरी के अंदर, तो उसको लेकर आप कोड यूज़ कीजिएगा ROB10। ये कोड आप ज़रूर याद रखिएगा। तो मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर। बाकी आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, कोई भी दिक्कत हो तो मेरे द्वारा बताई गई चीज़ों पर जाकर मुझे आप पर्सनली कनेक्ट करिएगा। मैं आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलता हूँ, अपना ख्याल रखना। Thank you, take care, bye bye.